दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel में। तो देखो बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं स्टैंडर्ड नाइन्थ geography का चैप्टर नंबर नाइन। तो इसका नाम क्या है? ट्रेड। यानी कि इस चैप्टर में हमें किसके बारे में स्टडी करना है? तो ट्रेड के बारे में पढ़ना है। हम जानेंगे कि ट्रेड किसको कहा जाता है, कितने टाइप्स के ट्रेड होते हैं, बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या होता है, मार्केटिंग क्या होता है, सारी चीज़ें हम यहाँ पर इस चैप्टर के माध्यम से समझने वाले हैं। ओके स्टूडेंट, तो चलिए फिर इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। चलो बताओ, सब लोग तैयार हो? ओके, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हो। ओके, तो चलिए फिर हम शुरू करते हैं। तो देखो स्टूडेंट, मैं आप लोगों को ना पहले ये ट्रेड के बारे में ही बता दूं कि ये ट्रेड है क्या, तो समझने का प्रयास कीजिएगा। जैसे कि आप ना स्कूल से आए, ठीक है, स्कूल से आए और अपना होमवर्क करने के लिए बैठे, खाना पीना खा लिया, उसके बाद से अब आपने सोचा कि चलो मैं अपना होमवर्क कर लेता हूँ। होमवर्क करने के लिए जैसे ही आप बैठे तो आपने क्या देखा, अरे मेरे पास तो पेन ही नहीं है। अब आपके पास क्या नहीं है बच्चों, आपके पास पेन नहीं है। तो आप पेन लेने के लिए कहाँ पर जाओगे? तो जो भी आस आपके आसपास में जो भी दुकान रहेगा वहाँ पे जाओगे पेन लेने के लिए। तो आप गए दुकान वाले भैया के पास और आपने कहा कि भैया हमको ये पाँच रुपये वाला पेन दे दो, पाँच रुपये आप ले लो और मुझे पेन दे दो। तो भैया ने क्या किया, आपसे ये पाँच रुपए पैसे ले लिए और इसके बदले में आपको क्या दिया, सामान दिया, है ना, क्या दिया, which is pen. Pen इन्होंने दे दिया। किसने दिया है? तो यही हमारे दुकान वाले भैया ने हमको दिया है। तो यहाँ पर हमने क्या किया दोस्तों, हमने यहाँ पे पेन की डिमांड की, है ना, हमने पेन की मांग की ना कि भैया हमें पेन चाहिए, राइट। और भैया ने क्या किया, यहाँ से पेन हमको दे दिया। तो ये क्या कर रहे हैं, सुनिए, हम क्या कर रहे हैं, उस पेन को खरीद रहे हैं और भैया क्या कर रहे हैं, जो दुकान वाले भैया है वो तो पेन को बेच रहे हैं, है ना। यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे सप्लाई हो रहा है और डिमांड हो रहा है। हम डिमांड कर रहे हैं और वो क्या कर रहे हैं, सप्लाई कर रहे हैं, यानी कि हम खरीद रहे हैं वो बेच रहे हैं। बाइंग मतलब क्या होता है, खरीदना। तो हम खरीद रहे हैं ना, क्योंकि हमें पेन चाहिए था, हमने पैसे दिए, पेन लिए, और ये भैया क्या कर रहे हैं भाई, ये ना बेच रहे हैं, यानी कि सेल कर रहे हैं उस सामान को। या फिर आप इसको ये भी कह सकते हो कि हम पेन की डिमांड कर रहे हैं और ये पेन की क्या कर रहे हैं बच्चों, सप्लाई कर रहे हैं। तो ये जो यहाँ पे डिमांड और सप्लाई या फिर बाइंग एंड सेलिंग है ना गुड्स एंड सर्विसेज का, इसी को क्या कहा जाता है दोस्तों, ट्रेड के नाम से जाना जाता है। बात समझ में आई? यानी जो हम रेगुलरली करते हैं ना, जैसे कि हम सामान खरीद रहे हैं, कहीं से हम बेचते हैं। ओके, मैं आपको पूरा ना ये चेन बताती हूँ, देखिएगा। जैसे अभी हमने देखा कि दुकान वाले भैया ने हमको पेन दिया था, तो मुझे एक बात सोच करके बताओ कि ये जो दुकान वाले भैया थे, क्या इन्होंने इस पेन को अपने घर पे बनाया था? नहीं, इन्होंने घर पे नहीं बनाया था। ये पेन का कोई फैक्ट्री होगा जहां पे पेन को बनाया गया होगा, फिर वहां से ये दुकानदार के पास आया होगा। तो पूरा चेन कैसा होता है मैं आपको बताती हूँ। देखिए, ये ना फैक्ट्री होगी जहां पर इस पेन को बनाया गया होगा, है ना। फैक्ट्रीज में क्या किया जाता है, मतलब जो भी चीजें हैं उनको प्रिपेयर किया जाता है, बनाया जाता है, उनको प्रोड्यूस किया जाता है। फिर अब ये जो फैक्ट्री है ना, फैक्ट्री से वो सामान कहाँ पर गया होगा बच्चों, तो वो सामान गया होगा किसके पास, होलसेल ट्रेडर के पास। होलसेल ट्रेडर होते हैं ना, जो क्या करते हैं, बल्क में सामान को खरीदते हैं। तो ये फैक्ट्री में से बल्क में सामान कौन खरीदेगा, बल्क यानी ज्यादा मात्रा में, ठीक है। तो कौन खरीदेंगे, वही हमारे होलसेल ट्रेडर जी, ठीक है। तो ये हो गए होलसेल ट्रेडर।
जो बल्क में सामान को खरीदते हैं। अब ये होलसेल ट्रेडर भैया क्या करेंगे, हम इनसे सामान नहीं खरीदते, हम तो अपने नज़दीक के दुकान वाले से खरीदते हैं, यानी कि रिटेलर से खरीदते हैं। अभी जो होलसेल ट्रेडर है अपना सामान अब किसको देंगे, ये रिटेलर साहब को देंगे। देख रहे हैं आप सभी लोग, ये रिटेलर को देंगे। रिटेलर कौन है, वही है दुकान वाले भैया, ठीक है। और फिर रिटेलर से फाइनली वो गुड्स किसके पास आएगा भाई, तो वो गुड्स हमारे पास यानी कि कंज्यूमर के पास आ जाएगा, कस्टमर के पास, जैसे कि हम। तो देखो यहाँ पे एक पूरी चेन चली आ रही है। इसमें क्या हो रहा है बताएँगे जरा। यहाँ पर इन्होंने प्रोड्यूस किया और अपना सामान इनको बेचा, सेल किया, ठीक है। और इन्होंने क्या किया बच्चों, इन्होंने यहाँ पे बाई किया, है ना। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, बाइंग एंड सेलिंग हो रही है। फिर इसमें भी देखिएगा, इन्होंने सामान को बेचा, होलसेल ट्रेडर ने रिटेल को, रिटेलर को सामान बेचा और इन्होंने क्या किया है, खरीदा है। ये बाई मतलब ये बाई कर रहे हैं और वो सेल कर रहे हैं। वैसे ही देखिएगा, हम खरीद रहे हैं, ये बेच रहे हैं। तो इस पूरे प्रोसेस में हो क्या रहा है, बाइंग एंड सेलिंग हो रहा है गुड्स का, ठीक है। वो जो पेन था उसका बाइंग एंड सेलिंग यहाँ पर हो रहा है। तो ये जो बाइंग एंड सेलिंग होता है ना दोस्तों, गुड्स एंड सर्विसेज का, मैंने यहाँ पे दो वर्ड्स यूज किए हैं, विच इज गुड्स एंड दूसरा क्या है भाई, सर्विसेज। तो गुड्स क्या होता है, कोई सामान जब हम खरीदते हैं पैसे दे करके तो वो आपका गुड्स कहलाएगा। लेकिन ये सर्विस क्या है, तो आप लोग डॉक्टर के पास जाते होंगे, है ना। तो डॉक्टर के पास जब आप जाते हैं तो डॉक्टर साहब आपका चेकअप करते हैं, आपका पूरा मतलब जांच वगैरह करते हैं, फिर वो आपसे फीस लेते हैं। तो आपने जब डॉक्टर साहब को मान लीजिए 500 उनकी फीस थी, आपने 500 रुपये दिए, तो 500 रुपये में आपको कुछ भी उन्होंने सामान नहीं दिया, बदले में आपने उनको मतलब उन्होंने आपको क्या किया, बस चेक किया, है ना, आपका आ, क्या किया, आपका जाँच किया कि आपका ब्लड प्रेशर वगैरह सब कुछ ठीक है या फिर नहीं। या फिर दूसरे एग्जाम्पल से समझो, आपने बस में क्या की, ट्रैवल किया, ठीक है। तो जब आप बस में ट्रैवल करते हो तो आपको बस का टिकट लेना पड़ता है, राइट। तो जब आप टिकट लेते हो दोस्तों, जैसे मान लीजिए आपने कितना दस रुपए आपने वो आ, क्या किया, बस का भाड़ा जो है वो पे किया, तो इसके बदले में आपको कुछ सामान नहीं मिल रहा है, बल्कि आपको सर्विस प्रोवाइड की गई, यानी आपको एक जगह से दूसरे जगह पे पहुँचाने का वो पैसा उन लोगों ने लिया है कितना, दस रुपए। तो इसको हम क्या कहते हैं, सर्विसेज कहते हैं, ठीक है। तो ये जो गुड्स एंड सर्विसेज का बाइंग एंड सेलिंग होता है ना दोस्तों, इसी को क्या कहा जाता है, ट्रेड कहा जाता है। तो दिस इज ऑल ट्रेड, ये सब क्या है आपका ट्रेड है, ठीक है। तो आप ना यहाँ से समझ सकते हो ट्रेड में क्या होता है भाई, बाइंग एंड सेलिंग जो है वो इन्वॉल्व होती है, यानी हम डिमांड करते हैं, एक जन डिमांड करते हैं, एक जन सप्लाई करते हैं, and this is called the trade, ये होता है आपका ट्रेड, ठीक है। अब देखिएगा ट्रेड का जो ये प्रोसेस है ना, इसमें बहुत सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं, तो अलग अलग लोगों को मतलब ये जो लोग होते हैं इनको क्या क्या नाम से बोला जाता है वो हम जरा समझते हैं, ठीक है। चलो तो आओ मैं आप लोगों को बताती हूँ दोस्तों, जैसे कि जो सामान खरीदेगा उसको हम क्या कहेंगे, बायर्स कहेंगे, और जो सामान को बेचेगा उसको हम कहेंगे प्यारे बच्चों सेलर्स कहेंगे, ठीक है। और जो सामान को प्रोड्यूस करता है वो कौन होता है, वो आपका प्रोड्यूसर होता है। और जो होलसेल होलसेल में सामान खरीदता है बल्क में, उसको हम क्या कहते हैं, होलसेल ट्रेडर कहते हैं, ठीक है। तो इतनी बातें आप लोगों को समझ में आएगी नहीं, चलिए तो अब मैं आप लोगों को यहाँ पे कुछ और बातें बताती हूँ जो आपके टेक्स्ट बुक में दी गई हैं, है ना, क्योंकि इसको नहीं छोड़ सकते, इसको पढ़ना बहुत जरूरी है। आइए पढ़ते हैं। देखो जैसे मैंने आपको बताया था कि हम अपने नज़दीकी दुकान से जो भी सामान वगैरह होता है वो हम खरीदते हैं। जैसे मान लीजिए हमें कपड़े चाहिए तो हम क्या करेंगे, हमारे आसपास में जो दुकान होगी या फिर मॉल होगा वहाँ पे जाकर के खरीदेंगे। अगर हमें बर्तन चाहिए तो वो भी मॉल वगैरह में जा के हम खरीद लेंगे। तो वो जो दुकानदार लोग हैं वो खुद वो सामान घर पर नहीं बनाते, वो अलग अलग जगहों से खरीद करके लेकर के आते हैं, ठीक है। जैसे होलसेलर के पास सामान आया फिर वहाँ से इनके पास आएगा, है ना। तो कहाँ कहाँ से खरीदते हैं बच्चों, देखिएगा जो रिटेलर है ना, रिटेल सेलर्स, वो कहाँ से खरीद खरीदता है? होलसेल मार्केट से, या फिर फैक्ट्री से वो डायरेक्ट भी खरीद सकता है। यानी ऐसे भी चलता है कि रिटेलर डायरेक्टली यहीं से जाकर के खरीद लेगा, या फिर यहाँ पे ये चेन भी फॉलो की जाती है, ठीक है। अब धीरे धीरे करके जैसे ऑनलाइन बिजनेस में क्या होता है, डायरेक्टली आपके घर तक आता है, इसीलिए तो ऑनलाइन में सामान जो है वो सस्ते मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फैक्ट्रीज के आइए, फैक्ट्री से वो ला सकता है, या फिर जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट मार्केट कमिटीज होती हैं, यानी A P M Cs, okay, ये क्या है, जहाँ पे एग्रीकल्चर प्रोडक्ट को बेचा जाता है या फिर खरीदा जाता है, तो ये वाली कमिटी जो होती है मार्केट वाली, ठीक है। तो यहाँ से रिटेलर जो है वो सामान लेकर के आता है और फिर उसके बाद आपको बेचता है, ठीक है। तो जहाँ पे गुड्स को प्रोड्यूस किया जाता है उसको हम क्या कहते हैं, प्रोड्यूसर कहते हैं, है ना, जो प्रोड्यूस करता है। तो देखिएगा यहाँ पर we have various needs in our day to day life, हमारे डे टू डे लाइफ में हमारी बहुत सारी ज़रूरतें हैं, है ना, और उन सारी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हम क्या करते हैं, उस चीज़ की डिमांड करते हैं, है ना। अगर मुझे चाहिए शैम्पू, मुझे बाल धोना है, ठीक है, अब मुझे चाहिए शैम्पू, तो घर पे बैठे बैठे मैं शैम्पू शैम्पू चिल्लाऊं तो नहीं मिलेगा, मुझे बाहर जाना पड़ेगा, दुकानदार से जाकर के डिमांड करनी पड़ेगी कि मुझे चाहिए शैम्पू, तब जाके मुझे वो देगा, है ना। तो हमारी जो ज़रूरतें होती हैं, ठीक है, उनको पूरा करने के लिए हम क्या करते हैं, उस चीज़ की डिमांड करते हैं, यानी मांग करते हैं, ठीक है। तो वो डिमांड होता है, जब हम किसी वस्तु की मांग करते हैं तो वो डिमांड होता है। सप्लाई क्या होता है, जब जो दुकानदार है जब हमको वो चीज़ देता है तो वो क्या कर रहा है, सप्लाई कर रहा है, है ना। तो हमारी डिमांड्स को पूरा करने के लिए बहुत सारे गुड्स का क्या किया जाता है, प्रोडक्शन किया जाता है, और जो गुड्स को प्रोड्यूस करता है उसको हम कहते हैं बच्चों प्रोड्यूसर, ठीक है। प्रोड्यूसर गुड्स को प्रोड्यूस करके सप्लाई करता है हम तक, समझ में आया? ओके जी। तो यहाँ पे देखिएगा वो किसको बेचता है, होलसेल ट्रेडर को बेचता है। मैंने आपको पूरा चेन प्रॉपरली बता ही दिया है। तो buying and selling of goods goods is done to fulfil each others needs, यानी कि अच्छा बताओ मुझे एक बात कि ये buying and selling of goods क्यों होता है, गुड्स का वो बेचते हैं, खरीदते हैं, क्यों ऐसा करते हैं? क्योंकि एक दूसरे की जो जरूरतें हैं ना उनको पूरा करने के लिए ऐसा किया जाता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए, अब देखो यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ, ये जो होलसेल ट्रेडर भैया है ये क्यों काम कर रहे हैं, इनको भी थोड़ा बहुत पैसा मिल जाए, इनकी जरूरत पूरी हो जाए, पूरी हो जाए, इसीलिए तो वो क्या काम कर रहे हैं ना, क्योंकि यहाँ से वो जितने में माल खरीदेंगे उतने में वो नहीं बेचने वाले, कुछ ना कुछ यहाँ पे प्रॉफिट कमा करके वो ये काम कर रहे हैं। वैसे ही रिटेलर साहब, जैसे मान लीजिए आपको इन्होंने पांच रुपए का पेन दिया, तो एक्चुअल में इनको पांच रुपए का नहीं पड़ा होगा, ये पेन जो है ना वो हो सकता है इनको चार रुपए का या फिर साढ़े चार रुपए का पड़ा हो, और ये आपको एक रुपया कमा करके पांच रुपए में पेन बेच रहे हो, है ना। तो बाइंग एंड सेलिंग से क्या होता है, एक दूसरे की जो जरूरतें हैं ना वो पूरी होती हैं, ठीक है।
फिर the producer produces and the seller sell the goods, मतलब प्रोड्यूसर क्या करता है, प्रोड्यूस करता है, सेलर उसको बेचता है। And buyers and sellers buy and sell the goods respectively, this is called a trade. Okay, buyers और सेलर्स क्या कहते हैं बच्चों, क्या करते हैं, सामान को बेचते खरीदते हैं, एंड इसी को हम क्या कहते हैं, ट्रेड कहते हैं। यही है हमारा कॉन्सेप्ट ऑफ ट्रेड। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा कि बच्चे बताओ कॉन्सेप्ट ऑफ ट्रेड को explain करो, तो कर सकते हो ना, अच्छे से पूरा विस्तार से explain कर देना, ठीक है। चलो अब उसके बाद यहाँ पे हम कुछ और बातें करते हैं, ये तो हमने छोटे लेवल पे बात की। अब ये जो ट्रेड है ना वो पूरा ग्लोबली फैला हुआ है, यानी हम बाहरी देशों के साथ भी ये ट्रेड करते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है, ठीक है। मतलब हमारा सामान बाहर जाता है और बाहर वाला सामान हमारे देश में आता है, या फिर हम लोग अपने देश में ही क्या करते हैं, ट्रेड करते हैं। जैसे मान लीजिए Maharashtra में कोई चीज़ प्रोड्यूस हो रही है तो उसको हम अपने देश के अलग-अलग हिस्सों में भेजते हैं, यूपी, ठीक है। या फिर आप समझिएगा कश्मीर में कोई चीज़ प्रोड्यूस हो रही है उसको हमने देश के अलग-अलग हिस्सों में भेजा, जैसे उत्तर प्रदेश में भेजा, Maharashtra में भेजा, है ना। तो ये सब क्या हो रहा है, ये हमारे कंट्री के अंदर भी ट्रेड हो सकता है और इंटरनेशनली भी हो सकता है, ठीक है। तो वो ट्रेड के टाइप्स में हम देखेंगे। अभी यहाँ पे आप समझिएगा कि ये ट्रेड में और क्या क्या हो सकता है। तो देखो यहाँ पे ये क्या है बच्चों, ये एक इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक एक्टिविटी है। इकोनॉमिक एक्टिविटी इसको क्यों बोला है, क्योंकि ट्रेड जब हमारे देश में ज्यादा होगा ना बच्चों, तो आप समझिएगा कि हमारे देश की जीडीपी भी बढ़ेगी। जीडीपी क्या होती है, तो वही एक साल में हमारे देश में जो बन, बढ़ने, मतलब जो बनने वाले गुड्स एंड सर्विसेज होते हैं ना, उनका जो वैल्यू होता है उसको हम क्या कहते हैं, जीडीपी कहते हैं। तो अगर जीडीपी किसी भी देश की बढ़ती है ना, तो उसको कहा जाता है कि हमारे देश का क्या हो रहा है, डेवलपमेंट हो रहा है, यानी कि जो हमारा कंट्री है ना वो आगे बढ़ रहा है, हमारे देश का आर्थिक विकास हो रहा है। तो इसीलिए बोला है कि ट्रेड क्या है, ट्रेड एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है, ठीक है। देखिएगा जो इकोनॉमिक लाइफ है लोगों का वो कैसा है भाई, इंटरडिपेंडेंट है। जैसे हमने वो चेन में ही देख लिया था कि जो हमारे फैक्ट्रीज जो गुड्स को प्रोड्यूस कर रहे हैं उनका जीवन किसके ऊपर डिपेंडेंट है, समझिएगा वो वो अगर देखा जाए तो हमारे ऊपर ही डिपेंडेंट है, क्योंकि हम उस वस्तु की मांग कर रहे हैं तभी जाके ये गुड्स को प्रोड्यूस कर रहे हैं, और गुड्स को प्रोड्यूस कर रहे हैं उसको बेच रहे हैं, तब जाके इनका जो जीवन है, इनके पास पैसा आ रहा है और इनका जीवन ठीक प्रकार से चल पा रहा है। तो यहाँ पे वही बोला गया है कि जो इकोनॉमिक लाइफ है लोगों का वो कैसा होता है, वो इंटरडिपेंडेंट होता है, यानी एक दूसरे के ऊपर निर्भर होता है, है ना। कोई व्यक्ति बोले कि बस मैं ही हूँ, मुझे किसी किसी मतलब मुझे कोई चाहिए ही नहीं, मुझे किसी की जरूरत नहीं है, तो ये बात जो है ना वो ठीक नहीं बैठ पाएगी। जैसे मान लो अब एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, राइट। अब बिजनेसमैन ने बोल दिया मुझे तो किसी की जरूरत नहीं, मैं तो अकेले अकेले अपना करूँगा, तो अकेले अकेले इनका बिजनेस चल पाएगा क्या, बताना जरा, नहीं चल पाएगा, क्योंकि सोसाइटी की वजह से इनका बिजनेस चल रहा है। जब हम लोग उस चीज की मांग कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं मतलब इनके द्वारा जो बनाया गया सामान है उसको खरीद रहे हैं, तब तो इनका बिजनेस चल पा रहा है। और वही बिजनेसमैन बस अपने अपने चलाए तो उनका कोई सामान नहीं पूछेगा, है ना। मतलब सोसाइटी अगर उनको पूरा निग्लेक्ट ही कर दे तब ये पीछे ही रह जाएँगे। तो यहाँ पे वही बात हो जाती है कि जो इकोनॉमिक लाइफ है ना लोगों का वो कैसा होता है भाई, एक दूसरे के ऊपर निर्भर होता है, ठीक है।
देखो, कोई भी रीजन या फिर कोई भी कंट्री अपने आप में सेल्फ सफिशिएंट नहीं होती। यही बात हो गई ना ये बिजनेसमैन वाले जो कह रहे थे बस मैं तो अपना सब कुछ काम कर लूंगा, मुझे किसी की कोई जरूरत नहीं है, तो ऐसा नहीं होता है, है ना। कोई भी रीजन बोलो या फिर कोई भी कंट्री बोलो, अपने आप में वो सेल्फ सफिशिएंट नहीं होती कि बस अपना सोचे कि चलो हमारे यहाँ पे तो सब कुछ है, हमें बाहर वाले देशों की जरूरत ही नहीं है। नहीं, पर हो सकती है कभी जरूरत, ठीक है। मान लीजिए कि आ, कोई चीज़, जैसे कोई देश ऐसा है जहाँ पे गेहूं का प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा होता है, कोई देश ऐसा है जहाँ पे आ, जो हमारे क्रूड ऑयल्स होते हैं उनका प्रोडक्शन ज़्यादा होता है, ठीक है। अब मान लीजिए कहीं पे क्रूड ऑयल का प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है तो वो कंट्री वाले बस तेल पी के तो थोड़े ना जिएंगे, उनको खाने के लिए खाना चाहिए, है ना। तो वो क्या करेंगे, वो तेल को एक्सपोर्ट करेंगे, दूसरे देशों में भेजेंगे, है ना, और फिर क्या करेंगे, अनाज वो दूसरे देशों से मंगाएंगे। तो यहाँ पे वही बात है कि कोई भी सेल्फ सफिशिएंट नहीं होता। Trade between two region is necessary to fulfil the needs of the people, यानी कि ट्रेड होना दो देशों के बीच में ये बहुत ज़रूरी है। अगर हम चाहते हैं कि लोगों की जो नीड्स हैं, ज़रूरतें हैं, वो पूरी हो पाए, तो फिर ट्रेड यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। समझ में आया? Okay. As each region has different geographical condition, each region produces specific commodities। यानी कहने का मतलब क्या है कि हर एक रीजन का क्या है भाई, अपना geographical कंडीशन है, है ना। मतलब जैसे कोई देश ऐसे हैं, वहाँ का एनवायरनमेंट, वहाँ का ज्योग्राफिकल कंडीशन ऐसा है कि वहाँ पे जो अनाज है वो बहुत अच्छे से हो सकता है। कोई देश ऐसा है जहाँ पे बस तेल ही तेल हो रहा है, तो वो जो ज्योग्राफिक कंडीशन है ना स्टूडेंट, वो इन्फ्लुएंस करता है। किसको इन्फ्लुएंस करता है? एक तरीके से देखा जाए तो वो ट्रेड को इन्फ्लुएंस करता है, क्योंकि वहाँ पे एक ही प्रकार की स्पेसिफिक कमोडिटी ही हो रही है। अब वही चीज़ खा करके तो लोग पूरा जीने नहीं वाले, उनको दूसरी चीज़ भी तो चाहिए होंगी ना, तो ये बहुत ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। If there is paucity of a commodity then there is demand for that commodity, यानी कि अगर किसी भी रीजन में किसी कमोडिटी की क्या होती है भाई, कमी हो जाती है। पॉसिटी का मतलब क्या हुआ, अगर उस चीज की कमी हो जाती है तो लोग वहां पर क्या करते हैं, उसकी डिमांड करते हैं। अब ऐसे में क्या किया जाता है, जहां पर वो ज्यादा मात्रा में अवेलेबल है वहां से उसको मतलब मंगाया जाता है, इंपोर्ट किया जाता है। समझ में आया आप सभी लोगों को? Okay. Thus supply is done from regions producing excess commodities to region facing deficit according to the demand, यानी कि जैसे अगर कहीं पे कमी हो रही है, है ना, तो डिमांड के हिसाब से वहां पे क्या किया जाता है, गुड्स को सप्लाई किया जाता है। एग्जाम्पल से हम समझेंगे, ये एक कंट्री है भाई, ये एक कंट्री है, ठीक है। अब इस कंट्री में क्या है ना बच्चों, जो गेहूं है ना वो नहीं होता, वेट यहाँ पे नहीं हो रहा है। अब ये क्या करेंगे, अगर इनके पास वीट नहीं है तो इनको दूसरे देशों से एक्सपोर्ट इंपोर्ट करना पड़ेगा, मंगाना पड़ेगा। और यहाँ पे गेहूं खूब अच्छे से हो रहा है, तो इन्होंने क्या किया, अब यहाँ पे कमी है तो लोग डिमांड कर रहे हैं। अब लोगों की अगर जरूरत पूरा पूरा करना है ना भाई, तो फिर हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, इस कंट्री को बाहर वाले देशों से सामान तो मंगाना ही पड़ेगा। तो इन्होंने क्या किया, बाहर वाले देशों से सामान को इंपोर्ट कर लिया, ठीक है। तो जहां पर इसकी, जहां पे ये ज्यादा हो रहा था वहां से इंपोर्ट कर लिया, जहां पे कमी थी उधर ये आ गया, ठीक है। तो इस प्रकार से ये चीज होती है, राइट। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल भी आप समझ सकते हो। देखो जैसे कि apples produce in Jammu and Kashmir are sent to the other states of India having a demand for it, यानी कि देखो जैसे जम्मू एंड कश्मीर का ठंडा इलाका है, वहाँ पे जो सेब है वो अच्छे से होता है, राइट। तो जो सेब वहाँ पे प्रोड्यूस हो रहा है, अब उसको क्या किया जाता है, इंडिया के जो अलग अलग पार्ट्स है ना वहाँ पे उसको सप्लाई किया जाता है, क्योंकि जहाँ पर डिमांड है वहाँ पे उसको भिजवाया जाता है, राइट। तो आप देख सकते हो हमारे देश में इसका एग्जाम्पल मिल गया। ओके, तो जहाँ पे कोई चीज़ ज़्यादा मात्रा में हो रही है और जहाँ पर उसकी कमी है उसको वहाँ पे सप्लाई कर दिया जाएगा, जैसे मैंने आपको ये एग्जाम्पल के थ्रू समझा भी दिया, ठीक है बच्चों। तो ये आपका ट्रेड था, मैंने ये पूरा एक्सप्लेन कर दिया है। आई मतलब मुझे नहीं लगता कि आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आई होगी। चलो अब मैं आपको ना यहाँ पे ट्रेड का एक और एक टाइप बताने वाली हूँ, जो पहले एकदम पहले जब हमारे पास ये पैसे वगैरह नहीं हुआ करते थे ना, नोट्स होते थे ना सिक्के होते थे, तब यही वाला सिस्टम चलता था विच इज बार्टर सिस्टम. अभी भी कहीं कहीं पे चाहो तो आप चालू कर सकते हो, ठीक है। बार्टर सिस्टम का मतलब क्या होता है, देखो मैंने एक डील की, अब देखो मेरे पास यही है, हाँ मैंने एक डील की, मेरे पास क्या था, मेरे पास मेरे पास ये क्या था, ये वाइटनर था, ठीक है, और मेरे दोस्त के पास ये हेयर बैंड था। अब मैंने उसको देखा है इसका हेयर बैंड कितना अच्छा है, ठीक है। तो मान लीजिए उस टाइम पे मेरे, मेरे पास पैसे नहीं थे, तो मैंने कहा अरे तेरा हेयर हेयर बैंड तो बड़ा अच्छा है, चल मुझे अपना हेयर बैंड मुझे दे दे, ठीक है। तो उसने कहा अच्छा इसके बदले में मैंने तो ये हेयर बैंड अपना पूरा खरीदा है, ठीक है, पैसे लगाए खरीदे हैं, तो इसका कुछ दाम दे दो मुझे, इसका मतलब जितने का है उतना पैसे दे दो और ले लेना। तो मेरे पास तो पैसे थे नहीं, तो मैंने उसको क्या कहा, अच्छा मेरे पास ये मार्कर है, अभी मैंने नया नया लिया है, तो एक काम कर तो इसको रख ले और अपना हेयर बैंड मुझे दे दे। तो मैंने उसको मार्कर दे दिया और मैंने ये हेयर बैंड ले लिया। तो ये जो मैंने यहाँ पे एक्सचेंज किया ना, यहाँ पे कहीं पे पैसा आया, बोलो मैंने उसको एक सामान दिया, दूसरा सामान लिया, है ना। तो इसी को हम क्या कहते हैं बच्चों, इसी को हम कहते हैं बार्टर एक्सचेंज। यानी जब हम गुड्स को एक्सचेंज करते हैं ना एक दूसरे से, सामान को एक्सचेंज किया जा रहा है, तो this is your barter exchange. Okay, समझ में आया। तो पहले यही किया जाता था, जब हमारे पास पैसे वगैरह नहीं हुआ करते थे, तो, करते मतलब नहीं हुआ करते थे, तो यह बार्टर एक्सचेंज चलता था, जिसमें सामान के बदले सामान देते थे। फिर उसके बाद धीरे धीरे करके जो सिक्के वगैरह हैं वो यहाँ पर आए, फिर पेपर मनी आया, और इस प्रकार से पूरा सिस्टम चला। और हम देखते हैं कि अब पैसे के बदले में हर चीज हम खरीद सकते हैं, ठीक है बच्चों। अच्छा, अब ये बार्टर सिस्टम आज भी चलता है क्या? अभी बोला ना मैंने, चाहो तो चला सकते हो, लो आपस में एक दूसरे से एक्सचेंज कर लो, ऐसा हो सकता है, है ना। लेकिन अब पैसे भी आ चुके हैं तो पैसे भी चलते हैं, ठीक है। चलिए, गाँव में अगर आप देखेंगे ना तो, तो अभी भी कहीं पर ऐसा देखने के लिए मिल सकता है आपको बार्टर एक्सचेंज वाला, जैसे सब्जी वाला है, ठीक है। अब जो गाँव के लोग हैं तो उनके पास गेहूँ धान वगैरह बहुत बहुत मतलब ज़्यादा होता है, तो उनके पास अगर वो रहेगा तो वो क्या करेंगे, गेहूँ दे देंगे और सब्जी ले लेंगे। या फिर मान लीजिए आइसक्रीम आया तो गेहूँ दे करके आइसक्रीम ले लेंगे, है ना। मैंने गेहूँ दे करके आइसक्रीम खाया है जब मैं छोटी थी गाँव में, तो हमारे वो आइसक्रीम वाले आते थे ना, तो मैंने वो गेहूँ दे करके आइसक्रीम खाया है कि ये ले जा दे दे और तेरे को वो आइसक्रीम दे देंगे। मैं मांग रही थी पैसे, है ना, तो लेकिन मुझे वो गेहूँ दिया और मैं उससे मैंने आइसक्रीम खाई थी, ठीक है। तो ये होता है आपका बार्टर एक्सचेंज, मैंने आपको बता दिया और ट्रेड भी समझा दिया है बच्चों। अब उसके बाद जो हमारा अगला टॉपिक रहने वाला है ना, वो क्या रहने वाला है, वो रहेगा टाइप्स ऑफ ट्रेड, यानी कि अब हम बात करने वाले हैं टाइप्स ऑफ ट्रेड की। तो चलो बच्चों, टाइप्स ऑफ ट्रेड को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में समझते हैं। अभी आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं ना, थोड़ा थोड़ा पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, ठीक है। सारी चीजें आपके दिमाग में सीधी अंदर जानी चाहिए, है ना, ताकि एग्जाम में अच्छे से लिख पाओ। तो चलो अब ये टाइप्स ऑफ ट्रेड को हम देखेंगे हमारे अगले वीडियो में। ओके स्टूडेंट्स, और आप लोगों को बता दूं कि क्लास नाइन्थ का, टेंथ का, एट्थ का, सेवेंथ का, सिक्स्थ का geography पूरा के पूरा कंप्लीट हो चुका है। इसके साथ साथ सिविक्स भी कंप्लीट हो चुका है, और भी जो आपके दूसरे सब्जेक्ट अभी बचे हुए हैं उनको भी मैं बहुत ही जल्द कंप्लीट कंप्लीट करवाने वाली हूँ, जैसे कि हिस्ट्री हो गया या फिर पॉलिटिकल साइंस हो गया, मतलब सारे सब्जेक्ट के वीडियोस हमारे चैनल पे आपको अवेलेबल हो जाएंगे बहुत ही जल्द, ठीक है। अभी भी बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल हैं, कुछ नहीं है तो हो जाएंगे, ठीक है, तो उसकी चिंता मत कीजिएगा। तो चलिए बच्चों, आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में और टाइप्स ऑफ ट्रेड देखेंगे, ठीक। चलो बाय बाय एवरीवन।